दोस्तों, अगर आपको भारत के इतिहास के बारे में जानने का, अगर आपको भारत के राजवंशों के बारे में जानने का, अगर आपके भारत के किंग्स और किंगडम्स के बारे में जानने का शौक़ है तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि हर सोमवार किंग्स और किंगडम के सीरीज़ में हम आपको राजाओं के और दोस्तों किंगडम्स के बारे में बताते हैं इंडिया के। आज हम बात करने वाले हैं चालुक्य राजवंश के बारे में। चालुक्य राजवंश, भारत का स्वर्णिम इतिहास। चालुक्य राजवंश ने लगभग पूरे साउथ इंडिया और वेस्ट इंडिया पे राज किया है कई सौ सालों तक। कई सारे महान राजा हुए हैं चालुक्य राजवंश में। तो चालुक्य राजवंश के बारे में जानना हर एक भारतीय के लिए ज़रूरी है, क्योंकि हमारा इतिहास क्या है, कौन राजा थे हमारे, कितने किंगडम्स थे, कितने किंग्स थे, ये सब जानना तो हमारे लिए ज़रूरी है ही एज अ भारतीय, एज अ इंडियन। तो दोस्तों आइए जानते हैं शॉर्ट में कि चालुक्य राजवंश कौन थे और उनके कितने राजा हुए। हर एक राजा के बारे में शॉर्ट डिस्क्रिप्शन बताऊंगा मैं आपको। ये वीडियो एंड तक देखिए और The Ultimate India को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। चालुक्य राजवंशों ने तीन पार्ट्स में रूल किया। पहले थे बादामी चालुक्यास। बादामी चालुक्यास बादामी से रूल करते थे, जो कि कर्नाटका में हुआ करता था। दोस्तों इन्होंने मिड सिक्स सेंचुरी से लेके 642 एडी तक राज किया और इनके आखिरी राजा थे महान पुलाकेसिन टू। सेकेंड फेज में राज किया ईस्टर्न चालुक्याज ने। ईस्टर्न चालुक्याज पुलाकेसिन टू के डेथ के बाद शुरू होता है और दोस्तों इन्होंने इलेवेंथ सेंचुरी तक राज किया। उसके बाद आए वेस्टर्न चालुक्याज। वेस्टर्न चालुक्याज भी बादामी चालुक्याज के ही वंशज रहे हैं और इन्होंने टेंथ सेंचुरी से लेके ट्वेल्थ सेंचुरी तक राज किया है। सबसे पहले जानते हैं कि चालुक्य राजवंश के रूल में सोसाइटी कैसी थी। तो दोस्तों सोसाइटी कास्ट में डिवाइडेड थी, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ब्राह्मण्स जो कि नॉलेज दिया करते थे, जो कि रिलीजियस काम किया करते थे, जैसे कि टीचर्स हो गए, प्रीस्ट हो गए, ये सारे ब्राह्मण हुआ करते थे। वैश्य जो कि बिजनेस किया करते थे, ट्रेडिंग किया करते थे। शूद्र जो कि ज़्यादातर किसान हुआ करते थे। और दोस्तों क्षत्रिय जो कि रूल किया करते थे या फिर युद्ध में लड़ा करते थे, सोल्जर्स हुआ करते थे और राजा हुआ करते थे। चालुक्य राजवंश के रूल में जो कास्ट सिस्टम था वो बहुत ही कड़ाई से माना जाता था। यहाँ तक कि कास्ट के कुछ सब कास्ट भी थे। और दोस्तों सेम गोत्र में शादी करना एकदम मना था, कोई भी सेम गोत्र में शादी नहीं अलाउड था वहाँ पे। उसके बाद मोस्टली वहाँ पे अरेंज मैरिज ही होते थे जो कि पेरेंट्स तय करते थे। और दोस्तों सबसे ख़ास बात यह है कि लड़कियों को ये लिबर्टी मिलती थी कि वो अपने हस्बैंड चुने, ना कि लड़कों को लिबर्टी दी जाती थी कि वो अपने वाइफ चुने, वहाँ पे लड़कियों को इतनी आज़ादी थी, उस सोसाइटी में लड़कियों को इतनी आज़ादी थी कि वो लोग सारे फैसले करते थे। लड़कियों को ही अधिकार था कि वो उनको कब शादी करना है और किससे शादी करना है, वही तय करती थी। इसके अलावा इंटरकास्ट मैरिज भी उस समय अलाउड नहीं था। एंटरटेनमेंट का सबसे बड़ा साधन हुआ करता था dancing, animal fights, dramas, wrestling. पर दोस्तों जो जुआ, गैम्बलिंग सबसे बड़ा एंटरटेनमेंट का साधन था। उस समय जो एजुकेशन हुआ करता था वो रिलीजन से ज़्यादा जुड़ा हुआ होता था और जितने भी स्कूल हुआ करते थे वो मंदिरों में ही हुआ करते थे और जो प्रीस्ट होते थे, पुरोहित होते थे, पंडित होते थे, वही पढ़ाते थे। ये माना जाता है कि जो चालुक्य राजवंश है वो शैव्य परंपरा से आता था, यानी कि वो लोग शिव की पूजा किया करते थे और उन्होंने बहुत सारे शिव के मंदिर भी बनाए थे। चालुक्य राजवंश के प्रथम राजा थे महाराज पुलकेशिन। ये माना जाता है महाराजा पुलकेशिन ने ही चालुक्य राजवंश की शुरुआत की बादामी से, जो कि आज के टाइम पे बीजापुर में स्थित है। पुलकेशिन के बाद दूसरे राजा बने कृतिवर्मन। कृतिवर्मन पुलकेशिन के बेटे थे और उन्होंने कई सारे मंदिर बनाए थे राजा बनने के बाद, और उनके राज में पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस भी बहुत ज़्यादा बड़ा था। पूरे मराठा में और मैसूर, तमिलनाडु, ये सब जगह पे कृतिवर्मन ने अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाया था। यहाँ तक कि वंगा, अंगा, कलिंगा, वतुरा और मगध को भी हराया था कृतिवर्मन ने। कृतिवर्मन के मृत्यु के बाद राजा बने मंगलेसा। मंगलेसा कृतिवर्मन के भाई थे और पुलकेशिन के दूसरे बेटे थे। 598 एडी में मंगलेसा को राजगद्दी मिली। राजगद्दी मिलते ही उन्होंने पूरा सेंट्रल और नॉर्दर्न मराठा कैप्चर कर लिया, अपने कब्जे में कर लिया। पर दोस्तों कृतिवर्मन के बेटे पुलकेशिन टू और मंगलेसा के बीच सिविल वॉर हो गया, यानी गृह युद्ध हो गया और पुलकेशिन टू ने मंगलेसा को मार डाला। उसके बाद राजा बने पुलकेशिन टू। ये माना जाता है कि चालुक्य राजवंश में सबसे बड़े राजा और सबसे इम्पोर्टेंट राजा थे पुलकेशिन टू। पुलकेशिन टू 610 एडी में राजा बने और उन्होंने 642 एडी तक राज किया। पर उनका राज करना बिल्कुल आसान नहीं था, क्योंकि मंगलेसा के मृत्यु के बाद जो चालुक्य राजवंश है वो बिल्कुल डिवाइड हो गया था। काफ़ी सारे दुश्मन हो गए थे पुलकेशिन टू के और आसपास के जितने देश हैं वो भी अटैक करने लगे थे चालुक्यास पर। यहाँ तक कि बहुत सारे एरियाज़ ने अपना इंडिपेंडेंस भी घोषित कर दिया था चालुक्यास के राज से अलग होके। इसके बाद पुलकेशिन टू ने एक कड़ी कार्रवाई करते हुए मौर्यंस पे कब्जा कर लिया कोंकण के। उसके बाद मैसूर पे भी उन्होंने कब्जा कर लिया हमला करके।
637 एडी में उन्होंने काठियावाड़ पे हमला करके राजा हर्षा को भी हरा दिया। पुलकेशिन टू यही नहीं रुके, उन्होंने पल्लवा राजा महेंद्र वर्मन वन को भी हरा दिया और बहुत सारे जगहों पे उन्होंने कब्जा कर लिया। पल्लवास को हराने के बाद पुलकेशिन टू ने चोलास, चेरास और पांड्यास से दोस्ती कर ली, उनके साथ बहुत ही अच्छे रिश्ते बना लिए, जिसकी वजह से पूरे एरिया में शांति हो गई और उन्होंने साउथ इंडिया और वेस्ट इंडिया पे आराम से राज किया। पर दोस्तों, पल्लवास ख़त्म नहीं हुए थे। पल्लवास कुछ बचे हुए थे जो कि बदला लेने के लिए उत्सुक थे और उन्होंने एक युद्ध में पुलकेशिन पे हमला कर दिया और पुलकेशिन को मार डाला। इसके बाद से ही चालुक्य साम्राज्य डिक्लाइन की ओर बढ़ गया। पुलकेशिन टू आर्ट के काफ़ी ज़्यादा शौकीन थे। उन्होंने काफ़ी सारे सुंदर सुंदर मंदिर बनाए हैं कर्नाटका के। कर्नाटका में विरूपाक्षा मंदिर बहुत ही फेमस है, वो भी पुलकेशिन टू के टाइम पे बनाया गया था। यहाँ तक कि अजंता और एलोरा के बहुत सारे केव टेम्पल भी इसी समय बनाए गए थे। पुलकेशिन टू आर्ट के बहुत ज़्यादा एडमायरर थे। इसके अलावा पुलकेशिन टू ने पोइट्री और लिटरेचर को भी अपने साम्राज्य में बहुत ज़्यादा बढ़ावा दिया। उनके राज्य में ही पोइट्री और लिटरेचर बहुत ज़्यादा फला फूला। हालांकि पुलकेशिन हिंदू थे, पर इसके बावजूद उनका बुद्धिज़्म और जैनिज़्म के प्रति बहुत ज़्यादा श्रद्धा था। उन्होंने काफ़ी सारे मोनास्ट्रीज भी बनाए और दोस्तों 5000 मॉन्क्स को भी उन्होंने शेल्टर दिया, जगह दिया अपने किंगडम में। पुलकेशिन टू के मृत्यु के बाद 642 एडी में राजा बने विक्रमादित्य प्रथम। विक्रमादित्य प्रथम पुलकेशिन टू के बेटे थे और उन्होंने पल्लवास पे हमला करके पुलकेशिन टू का बदला लिया था। इसके बाद राज किया विनयादित्य ने। विनयादित्य 681 से लेके 696 एडी तक राज किया और उन्होंने चोला, पांड्या, पल्लवा, अलुवास के साथ बैटल किया, युद्ध किया। इसके बाद 734 एडी से लेके 745 एडी तक राज किया विक्रमादित्य टू ने। विक्रमादित्य टू विनयादित्य के बेटे थे और इनका राज भी बहुत बढ़िया रहा। इन्होंने पल्लवास को एकदम बुरी तरीके से हरा दिया और उनको लगभग ख़त्म ही कर दिया। पल्लवास का musical instruments, banners, elephant, rubies, जो कि सारे पल्लवास की पहचान थी, वो सब विक्रमादित्य ने ले लिया। इसके साथ ही उन्होंने चोला, चेरा और पांड्यास को भी हरा दिया। 745 एडी में विक्रमादित्य टू के बाद उनके बेटे कृतिवर्मन टू ने राजकाज संभाला। कृतिवर्मन टू आखिरी चालुक्य राजा थे, उनको राष्ट्रकूटास ने हरा दिया। राष्ट्रकूटा के राजा दंती दुर्गा ने उनको हरा दिया और वंस फॉर ऑल पूरे चालुक्यास पे कब्जा कर लिया।
तो दोस्तों ये थी चालुक्यास की कहानी। आपको कैसी लगी चालुक्यास की कहानी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अगले सोमवार किंग्स और किंगडम के सीरीज़ में मैं लेके आऊँगा चोलास की कहानी, चोलास के राजा कौन-कौन थे। तो इसी तरह The Ultimate India को सपोर्ट करते रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। जय हिंद।